प्राइवेटाइजेशन के खिलाफ हो रहे विरोध के बावजूद सरकार ने एक और बड़ी कंपनी को निजी हाथों में सौंप दिया है। इस बार इस बड़ी कंपनी की कमान दिग्गज बिजनेसमैन रतन टाटा के हाथ में दी गई है। दरअसल ये कंपनी घाटे में चली रही थी और यह प्लांट 30 मार्च 2020 यानी दो साल से बंद है। लेकिन अब इस कंपनी की किस्मत बदलने लगी है और लगभग दो साल बाद यह कंपनी खुलने को तैयार है। दरअसल करीब दो साल से बंद पड़े सरकारी कंपनी नीलाचल इस्पात निगम लिमिटेड जैसे ही रतन टाटा के हाथों में गया कि इसकी किस्मत बदलने लगी है। टाटा स्टील के सीईओ और मैनेजिंग डायरेक्टर टीवी नरेंद्रन ने बताया कि नीलाचल इस्पात के कारखाने को अगले तीन महीने में शुरू करने का लक्ष्य है, यानी कंपनी अब जल्दी ही खुलेगी। मैनेजिंग डायरेक्टर टीवी नरेंद्रन ने बताया, हम मौजूदा कर्मचारियों के साथ काम करने और करीब दो साल से बंद पड़े कारखाने को दोबारा से शुरू करने को तैयार हैं। हमें अगले तीन महीने में उत्पादन शुरू होने और अगले बारह महीने में स्थापित क्षमता प्राप्त कर लेने की उम्मीद है। यही नहीं, टाटा स्टील एनआईएनएल की क्षमता बढ़ाकर 50 लाख टन करने और इसके लिए जरूरी मंजूरी हासिल करने को लेकर भी कदम उठाएगी। गौरतलब है कि ओडिशा स्थित नीलाचल इस्पात निगम लिमिटेड को टाटा ग्रुप की एक फर्म को सौंपा गया है। एक अधिकारी ने बताया कि टाटा स्टील की unit Tata steel long products ने इस साल जनवरी में 12,100 करोड़ रुपए के उद्यम मूल्य पर एनआईएनएल में तिरानवे दशमलव सात एक प्रतिशत हिस्सेदारी हासिल करने की बोली जीती थी। कंपनी ने Jindal steel and power limited, Nalwa steel and power limited और जेएसडब्ल्यू स्टील लिमिटेड के एक गठजोड़ को पीछे छोड़ते हुए यह सफलता हासिल की थी। बता दें कि नीलाचल इस्पात निगम लिमिटेड का कलिंगनगर, ओडिशा में एक दशमलव एक मीट्रिक टन क्षमता वाला एक इंटीग्रेटेड स्टील प्लांट है। यह सरकारी कंपनी भी भारी घाटे में चल रही है और यह प्लांट 30 मार्च 2020 से बंद है। कंपनी पर 31 मार्च 2021 को 6,600 करोड़ रुपए से ज्यादा का कर्ज और देनदारियां हैं। इसमें प्रमोटरों का 4,116 करोड़ रुपए, बैंकों का 1,741 करोड़ रुपए, अन्य लेनदारों और कर्मचारियों का भारी बकाया शामिल है। ऐसे ही वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।